10 science का physics portion पर हम discussion करने वाले physics मतलब उसको freeze में रखो और cool करो और cool करो तो पूरे concept आपके clear हो जाएंगे और clear होगए concept तो अपन CBSC वाले portion जो CBSC के exam में physics वाले portion में धूम बचा देंगे और हम अब start करते हैं मैं राम रगवांसी फ्रॉम मेसी कोचिंग देखें फर्स चेप्टर हमारा light है यह जो कि हम डेली light में यूज करते हैं इसमें टू पोर्शन से mirror और lens mirror में क्या होगा reflection और reflection किसमें होता है same medium में और lens reflection इसमें two mediums requirement होता है next जब आप आते हैं हम first portion पे जो की CVC 2021 में आया क्या दिया दिख रहा है एक साइड पोर्श मतलब एक है कौनके mirror है और इसमें किस position पे हमारा focus से आगे focus से आगे जब भी रहता है तो image कैसी बनती है उसके behind the mirror बनती है और large size की बनती है इरेट मतलब क्या हो दिया इरेट जब भी image बनेगी तो magnification कैसा होगा positive magnification positive और आपने को options question पर पूछा है कार्डेशन साइन के थ्रू अपने को magnification बताना है तो इसका मतलब positive positive वाले choice कर लेंगे मतलब यह negative वाले कर जाएंगे cancel out अब इसके बाद हमको मालूम है behind the mirror कैसी बनती है large size और large size बन रही इसका मतलब क्या है magnification कैसा होगा बिटा greater than 1 और greater than 1 होगा इसका मतलब यह कौछ सा option आ गया और less than 1 है इसका मतलब उसका image का size के बटा object से small है यह एक और formula होता है minus b upon u image distance upon object distance अगर बटा positive है magnification positive है मतलब क्या है erect image है और erect हमेशा कैसी होती है virtual होती बटा और negative बोल रहा है इसका मतलब real image है बटा और real image है कैसी होती हमेशा inverted next question देखते है बटा आपन next एक student है जो wants to project the image of the candle कहाँ पर बना रहा है screen पे जब भी image screen पे बट रही है और यह screen बढ़ आया है इसका मतलब image की बात कर रहा है image distance की बात कर रहा है image distance दिए in front of mirror mirror के front में image का form होती है only concave mirror में क्योंकि convex mirror में तो behind the mirror find होती है इसका मतलब हम understood हो गए कि mirror कौनसा हो गया बटा कौनके mirror हो गया नेक्स्ट candle candle flame at a distance 20 cm वह कहाँ पर रख रहा है उसको you distance दी बटा 20 cm क्या पुछा what type of mirror mirror कौनसा mirror है जिसमें front में बनती है अभी बताया मैंने कौनके बस mirror है जिसमें front में image बनती है convex में इसा कहां बनती है behind the mirror इसका मतलब कौनसा answer जाए बताया कौनके mirror find the magnification of image तो find the magnification बूच रहा है तो magnification के आप भी just formula बता है एक तो height of image है पर height of object पर यहां पर image की size दी दी है क्या दी है पर बन रहा है इसका मतलब है इसा object हो और उसी side में image बन रही है कितने पर 20 पर 80 तो दोनों के बीच में gap कितना होगा बटा 60 का gap होगा यह कितने का gap होगा 60 का next draw a ray diagram अब draw a ray diagram अपने कोई समझ माया है प्रेंट भी बन रही है image और पीछे बन रही है object आ गया है तो इसका मतलब इसको clear करने के लिए हम क्या आगा सकते है बिटा focal line find out कर सकते है focal line find out करने के लिए mirror का आपने वह formula पता है बना पॉन equal to one upon b plus one upon u और यही पर अगर minus sign आ जाएगा तो कि इसको जाएगा यहां पर solve करके आप आजाएगी और concrete की प्रेंट की प्रेंट की आजएगी तो इसको solve करके हम क्या जाएगा हमारा बिटा कहना जीए इसका मतलब है कि हमारा object 20 पर है इसका मतलब वो क्या है फोकल लेंग और C के क्या है C के आगे और C के आगे तो इमेज कमा बनती है C के बीचे next question बिटा यह कैसा कुछ दिया है और अपने को पूछ रहा है as per arrangement optical device कौन सी होगी यह optical device मतलब race आ रही है और उससे क्या हो रही है एक कोई ऐसा object है उससे क्या हो रही है पास हो रही है मतलब यह क्या है reflection हो रहा है reflection किसमें होता बटा lens को होता है इसका मतलब mirror options क्यों हो जाएंगे cancel out अब lens में lens में आपने को मालू है कौन से lens में क्या हो रही है diverge होती है diverging lens कोल सा हमारा हमारा concave lens है तो यहां पर light जब भी pass हो रहा है इसका मतलब वो reflection हो रहा है reflection हो रहा है reflection हो रहा मतलब lens है lens में आद रहतने बटा concave कैसा होता है diverging spread हो रही है converging मतलब converging lens कोल से हो जाएगा convex यहीं अगर हम देखा जाए तो converging के देखो race आ रही है और पास मारी मतलब converging और race इसमें जाती है तो वो diverge होती है next mirror के लिए क्या हो जाता है यह चीज़े opposite हो जाती है next हमारा एक question दिया और is not true बोल रहा है c के उपर object है तो image कहा बनेगी c के नीचे अपने को यह पता है और इसका मतलब not correct पूछा है तो हमको c के नीचे बन रही है और inverted image हमें से कैसे होती है real बनेगी और inverted बनेगी यह तो current होंगे और हमारा और same size की बनती है और focus के double distance पर बनती है इसका मतलब n रस तो बने नीए यह option हो गया यहाँ पर infinity पर जब भी image रहती तो infinity पर object रहता तो image focus पर बनती है focus object रहता तो image कहा मन जाती है c के आगे रहता तो c के पीछे c के उपर c के नीचे c के आगे c के बीचे focus रहता तो बिटा कहां मन जाती है behind the mirror next question अब अपने से पूछ रहा है the reciprocal of focal length यह आपने पढ़ा है the reciprocal of focal length next के पूछ रहा है उसे पुछा है कि student uses lens जिसकी focal length दिया है बटा और यह दो type की focal length पूछ रहा है उसमें nature पूछ रहा पावर के अगर बटा focal length positive दिया है positive focal length तो power भी क्या आएगी positive और positive power या positive focal length किसकी होगी बटा convex lens की और negative negative अगर focal length given अपने को तो power भी कैसी होगी negative और हो पिसकी होगी बटा पॉनके lens की next question next chapter बटा human eye है और human eye बहुत easy chapter है इससे fixed question आता है इसमें कोई घुमाने अफ्राने वाला system नहीं है और यह 3,000 question जिस पर practice करा दोंको बस उसको revise करना है next हम देखते है human eye यह human eye यह basic eye है और देखते है इसमें क्या question पूचा है four parts of level और इनकी functioning पूचा है ABC और D के नाम पूचा है तो बटा यह जो lens है lens के सामने जो रहता है pupil और lens से connect रहता है उसको बोते हम iris और iris के बाद जो रहता है silvery muscle उसकी functioning बताना है pupil क्या करता है amount of light entering इसको control करता है कितना amount अपने को light को enter कराना pupil का काम यह silvery muscle का काम बेटा curvature modify the curvature lens का curvature को control करता है iris के करता है size of the pupil को control करता है और retina image formation करता है next आता अपना question what is the four point or near point यह तो बच्चे वाला question four point मतला four मतला infinity और near point मतला 25 cm और इसको हम क्या बोलता है least distance or distance vision next आते है बटा हम next question हमारा difficulties जो है reading reading of blackboard और वह कहा बेठा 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 last row में बेठा और difficulties हो रही है इसका मतला उसको क्या बटा है near-sideness है myopia है near जो नान है वह दिख रहा है और दूर का नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब near-sideness है और near-sideness में near में बनता है rating है कि पहले बन जाता है इसलिए इसका नाम क्या है near-sideness और इसको अगर आपने को रिमूब करना है तो कौन सा lens यूज करेंगे बटा हम आपने भी याद रखना है near words ज्यादा होते है तो उसमें कौन के ओ for-sideness में 4-3 words कर रहता तो convex lens यूज करेंगे ऐसा याद रख सकते हो next question एक अपने को मैजदर को रहा है तुंगली मोप स्टार्ट किसमे होता है रिफ्रेक्शन और रिफ्रेक्शन मतलब changing atmosphere मतलब medium change होना blue sky blue sky किसमे होता रिटा scattering scattering मतलब light spread हो जाता है rainbow किसमे होता है रिफ्रेक्शन और rainbow में क्या होता है two reflections होते है रिफ्रेक्शन और spectrum spectrum किसमे होता है groups of color मतलब prism अभी इसके बाद बाला question में देखनेगे next देखते हम glass prism बोला है और spectrum इसका मतलब prism आया spectrum आया यह prism दिखर है रिफ्रेक्शन 7 colors में 1 to 7 और इसको याद रहना कैसे रिफ्रेक्शन the color of at position mark 3 & 5 similar to the color of sky and color of gold medal और क्या पुछा correct-incorrect तो अपने को ध्यान रखने है अपने को मालूम है विफ्रेक्शन विफ्रेक्शन उल्टा चलता है बस इसको ऐसे चलाना है नीचे वालेट होता है और उपर वाला red होता है और यह बोल रहा है third position पर क्या रहा है यह लोग पर यह क्या बोल रहा है third position पर color of sky blue होता है इसका मतलब यह गलत दे रहा है color of sky तो वह कुण सा होगा अपना 5th color होगा मतलब यह adjust क्या कर रहा है opposite इसका मतलब यह incorrect हो और इसका reverse order क्या होगा correct होगा next question हमारा which two position corresponding closer to color brinzer किस color का होता है violet color 7 number danger and stop signal red color 1 number next question पर देखता है next chapter current है 1st question हमारा defined 1 bolt 1 bolt मतलब simple आपने को यह formula यह दोना चाहिए V equal to W upon Q और इससे अपने को definition देना है कि बन कुलाम चार्ज को 1 Joule बर्विरांट करना पड़ता है infinity से किसी point तक लाने हम that is called 1 bolt next question पुछ रहा है calculate the amount of energy और बन कुलाम चार्ज दिया है और अपने को 3 bolt दिया है next question write SI unit of resistivity Registivity का एक और नाम क्या होता है specific unit specific resistance और R A formula अपने पर आद रहा है R equal to row L upon A इसको आप resistance का आप या तो या तो याद कर लो आप या तो direct find out भी कर सकते है क्या होती ही बटा ohm into biter और यह formulation को क्या है numericals आते हैं जैसे आपको यह numerical आ सकता है कि यह कोई buyer है और उसकी length L है और cross section area यह है अगर उसको stretch करके उसकी double length कर दिया जाए तब उसकी new resistance क्या हो जैसे double length करीने तो बटा इसमें एक चीज़ हीडर रहती कि area यह हो जाता हाफ हो जाता यह बताता नहीं अपने को understand नहीं करना but cut करने की बात कर रहे है तो उसमें area of cross section change नहीं करना है और next resistivity किस पर depend करते ही बिटा only material पर depend करता है row मतलब resistivity next जबकिस होई resistance की बात करेंगे बताना है तो यह simple आया CVC की पूरे CVC की question है पूरे concern कुछी क्या है heat or width heat-width यहां धरता है heat equal to width VIT बस तो भी potential भी हो गया current भी हो गया time भी relation हो गया next एक पूचर अपने से कोई ऐसा circuit diagram दिया और current drop पूच रहा है और यहां पर एक circuit diagram अपने voltage दे रही है और resistance तो दिया है current पूच रहा है मतलब ohms ला लाएंगी ohms ला क्या होता हमारा B directly proportional to i अगर physical condition इसमें आद अपना ohms ला में physical condition are not change मतलब length area material change नहीं होना ची temperature change नहीं होना ची तो उसके लिए बस लाग हो और इस तरिकर दिया मतलब हमको क्या है combinations of resistance तो अपने को बड़े current flow होता है current flow कराया अपने इसके बास हमने देखी कि two path दिखे हमको यह i1 और यह क्या हो जाएगा i1 बट यह i1 भाई देख रहे हो आप करी divide हो रहा है क्या नई इसका मतलब यह तीनों में क्या है मतलब यह circuit ऐसा लग रहा है कि पता नहीं क्या हो गया है बट यहां पर यह circuit को अपने को tension नहीं लेने के अपने को तो यह तीनों मतलब current same दिख रहा है मतलब यह series में क्या होते है resistance simply add होते है 30 30 और इस 30 में i1 जा रहा है और यह 10 इस वाले 10 में क्या रहा है i2 तो यह तो इसको different different current जा रहा है parallel और parallel वाला क्या formula जाएगा 1 upon R is equal to 1 upon 10 plus 1 upon 30 और इसको solve करेंगी तो आपका answer जाएगा resistance और उसके बाद next question देखते हम एक अपने को दिया है वही electrical energy बोल सकते हैं और अबनी formula पढ़ा heat equal to heat ऐसी the rate of doing electrical power और पावर जो वी आई की लोगों पास क्या होते है पावार तो वी आई और फी ठीक है next इसकी unit क्या होती है जूल और इसकी unit क्या होती है what next next question out of 60 Watt 40 Watt के length दिये है और अपने को पूछ रहा है कि which one has higher electrical resistance electrical resistance बोल रहा है कि इन में से किसका higher electrical resistance है तो अपने को मादू में भाई पावर जब गिवान है तो पावर का एकॉन formula होता है power equal to B कर अपन आर यह खर दगाते है जब same potential हो और same potential अपने को तो हमको यह समझ माया P equal to vehicle upon R यह तो same है मतलब P directly proportional to 1 upon R और 1 upon R है मतलब R अगर greater होगा तो P क्या होगा less और power किसकी लह सवाई 40 Watt वाले length की तो इसका मतलब उसका क्या होगा हाई resistance होगा next Kilowatt अगर हमने पूल है commercial unit of electrical energy क्या होती है और उसका जूल में convert करना तो क्या आता है 3.6 into 10.5 hours कैसे क्लow का मतलब होता है 1000 hours मतलब 3600 next next chapter वाटा हमारा magnetic effect of current इसमें 1st question है what are magnetic magnetic field lines magnetic field lines विल्फु बच्चा और गोश्षर वाटा क्या आता है इमेजनरी होती है और कहा जाती है outside में north to south और inside में south to north simple next वाटा two magnetic field lines never intersect पीछ अगर वो intersect करेगी तो हमारा magnetic field lines की direction क्या होती है जो हमारी magnetic field है उस पे हम tangent रो कर दो तो क्या बताता है magnetic field की direction और अगर एक point पर दो intersect करेंगे तो direction मिलेगी और two direction को हमारी compass needle calculate नहीं कर सकती बटा है magnetic field lines are close close क्यों होती बटा north से डिखलेगी south पर जाएगी outside में और inside में क्या होती है south to north ठीक है next question बटा for the current carrying solenoid solenoid बोला बटा solenoid बोला है तो इसमें क्या है पूचर अपने को 3 points ABC पर अपने को क्या बताना है magnetic field distance बताने बटा current in उनने magnetic field lines हमेशा in होगी magnetic field line in किसमें होती है south portion में current out यहां से हो रहा है magnetic field lines भी क्यों होगी magnetic field lines out कहां पर होती है outside में north pole में south current in हो रहा है south है north portion अब यह देखने कि magnetic field strength कहां पर होती है तो सबसाद है inside होती magnetic field strength मतलब यह point पर maximum होगी और जो end points रहते है जैसे end point है यह वाले end point पर points पर जो होती है inside की half होती है magnetic field strength और सबसे कहां होती है outside में और इस solid net को लगा डालगा तो life जिंगा लालगा ठीक है next देखते हैं question a charge particle दिये है magnetic field दिये charge particle move हो रहा है इसका मतलब यहाँ पर यह left hand flaming rule लगने वाला है यहाँ पर दो ही rule है हली singh वाला pose नहीं देने आपने को यह यह वाला देने आपने को यह मतलब right hand thumb rule और यह हमारा क्या left hand flaming rule किसमें अपने को ध्यान देना है यह magnetic field है magnetic field की direction move so करता है यह किसकी direction so करता है current पर यहाँ charge particle है और यहाँ पर यह बड़ हो जाए कि जो force लग रहा है यह हमारा charge particle के दर move हो रहा है outside the page मतलब यह बाहर हो रहा है मतलब current कहा जा रहा होगा नीचे और नीचे current जाएगा तभी यह force इदर सो करेगा मतलब charge particle कैसा होगा वाई positive क्योंकि मैंने अभी बताया है positive और positive से क्या होता है current लो होता है यहीं अगर inside बोल देता हो तो हमारा inside होता है मतलब current उपर जाता है जब charge particle मतलब electron हो और electron के अपोजिन में क्या होता है current लो होता है next question उटब last question हमारा पूरी physics portion का last question बहुत easy है और इसमें diagram अपने को याद अपने domestic circuit को एक बार बना लेना क्या diagram है 3 wires होते आप भी जानते है earth wire कैसा होता green live wire मतलब living living things में blood होता है red होता है neutral wire मतलब black neutral है blue कई बार यूज कर सकते है live wire के बाद just क्या लगाते है next electric meter distribution box man switch और distribution box से हम two type के current flow करा सकते है एक 5 ampere वाला जिससे हम fan बल बगरे चला सकते है small devices है और जो heavy devices है 15 ampere लगाना जैसे AC और freeze उसके लिए हमके लगाते है power plug के यूज करते है next हमारा question इसमे question पूछाई कि one fuse out should be replace another importance of fuse बताना importance of fuse क्या है safety device के लिए उस होता है अपर पहले लगता है open circuit लिए उस होता है और यह भी क्या करता है प्रवेंट करता है circuit damage को लिए और fault अगेरा को prevent घरने के लिए all the best अगेरा के लिए